नमस्कार, satya hindi डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकेश कुमार। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि साल भर पहले jammu kashmir से धारा 370 हटा ली गई थी, उसका विशेष दर्जा छीन लिया गया था, उसके दो हिस्सों में बांट दिया गया था, बल्कि उसका जो राज्य का दर्जा है वो भी हटा दिया गया था और उनको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। उसके बाद कश्मीर में बहुत सारी हलचलें हुई, वहाँ बड़ी तादाद में सेना की तैनाती हुई और एक लंबे समय तक वहाँ लॉकडाउन रहा। लगभग कहना चाहिए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि कश्मीर खुली जेल में तब्दील हो गया था, लोगों की आवाजाही सब कुछ बंद हो गई थी। अब साल भर बाद हम एक जायजा लेना चाहते हैं कि क्या हालात हैं वहां पर। हमारे साथ श्रीनगर से वरिष्ठ पत्रकार हारुन रेशी साहब जुड़े हुए हैं। हम उनसे पूछेंगे कि आज की तारीख में जब एक साल पूरा हुआ है तो वहां लोगों के दिलों में क्या चल रहा है, दिमाग में क्या चल रहा है, उन्हें कैसा महसूस हो रहा है एक साल बाद जब विशेष राज्य का दर्जा भी छीन लिया गया है और जो धारा 335 ए था उसको भी स्क्रैप कर दिया गया, तो क्या सोच रहे हैं?
जी, शुक्रिया मुकेश जी मुझे बुलाने के लिए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है कि एक साल के बाद इस वक्त क्या सूरत हाल है jammu kashmir की, इस वक्त बदकिस्मती से ये पेंडेमिक की वजह से भी लोग बहुत बुरे हालात में हैं, घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और पूरी ज़िंदगी जो है बुरी तरह मुतासर हो चुकी है। लेकिन अगर हम वापस 2019 5 अगस्त की तारीख को देखें और उस उस दिन जो कुछ भी हुआ, पहली बात यह है कि वो जो कुछ भी हुआ था उस दिन वो नई दिल्ली का एक यूनिलैटरल डिसीजन था, वो एक तरफा फैसला था। उसमें कश्मीर के किसी भी नागरिक या कश्मीर के किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या किसी भी पॉलिटिकल लीडर का कोई भी उसमें सपोर्ट हासिल नहीं था, बल्कि ये फैसला एक ऐसे वक्त में लिया गया जब जब jammu kashmir में कोई भी इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं थी। तो उस पर लोगों ने उसी वक्त जो रिजेंटमेंट है वो उसका इजहार किया। यही वजह है कि वो फैसला लेने से पहले ला दिया गया और पूरे कश्मीर को, बल्कि पूरे jammu kashmir को, वैली को तो कुछ ज़्यादा ही हद तक किया गया, लॉकडाउन में लाया गया। कम्युनिकेशन जो जितने भी लिंक्स हैं, टेलीफोन वगैरह, इंटरनेट, वो सब बंद कर दिए। यहाँ तक कि लैंडलाइन फ़ोन्स भी बंद कर दिए गए थे। और उसके साथ ही गिरफ्तारियों का एक बड़ा सिलसिला शुरू किया गया था उस वक्त।
जी
और लोग ये देखकर बड़े हैरान हो गए कि वो लोग जो जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगियाँ कश्मीर और हिंदुस्तान के जो रिश्ते हैं उनको बनाने में, उनको बेहतर बनाने, उनको मजबूत करने में अपना योगदान, अपना सपोर्ट दिया है, उनको भी नहीं बख्शा गया, उनको भी जेलों में लाद दिया गया। आपके सामने तीन फॉर्मर चीफ मिनिस्टर्स की मिसालें, सामने की मिसालें हैं, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला या महबूबा मुफ्ती, बल्कि उन्हें तो पब्लिक सेफ्टी एक्ट।
जी। हारून साहब, इस बैकग्राउंड से हम लोग वाकिफ हैं, लेकिन आज क्या सोच रहे हैं अवाम?
जी जी।
साल भर के बाद आपने कहा पेंडेमिक की वजह से भी लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन अगर मान लीजिए ये पेंडेमिक वाला लॉकडाउन ना होता तो jammuKashmir की आवाम किस तरह से रिएक्ट करती?
यकीनन मुझे अंदाज़ा है कि डिफरेंटली रिएक्ट करती, क्योंकि पेंडेमिक की वजह से सिचुएशन ये है कि आज अपने अपनी ज़रूरियात के लिए भी लोग घरों से बाहर आने से थोड़ा एहतियात करते हैं, नहीं निकल पाते हैं। और ये जो पूरा एक साल तक लॉकडाउन रहा, पाँच अगस्त के बाद छः सात महीने तक गवर्नमेंट ने इम्पोज किया और उसके बाद थोड़ी सी राहत मिली और उसके बाद फिर इस पेंडेमिक की, की वजह से, कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन शुरू हुआ। तो एक साल तक मुसलसल लॉकडाउन रह, रहने की वजह से लोगों की हालत बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, उनकी इकोनॉमी ख़त्म हो गई है, तबाह हो गई है, उनके जो सोर्सेज हैं उन पर असर पड़ा है, उनकी जो नॉर्मल लाइफ है, जो नॉर्मल लाइफ स्टाइल था वो वो ख़त्म तितर बितर होकर रह गया है और वो बहुत ज़्यादा थकावट का शिकार हो गया और वो नफ्सियाती तौर पर साइकोलॉजिकली वो बहुत डिप्रेस्ड फील कर रहे हैं। तो शायद अगर ये पेंडेमिक ना होता, शायद किसी और तरह से लोग, मिसाल के तौर लोग लोग किस तरह से अपनी रिजेंटमेंट दिखाते हैं, सड़कों पर निकल आते हैं, जलसे करते हैं, जुलूस।
तो क्या कुरैशी साहब, क्या उनके हौसले टूट गए हैं? वो छटपटाहट, वो बेचैनी अभी भी है, बेबसी है, क्या क्या माहौल क्या है? आ, लोग बेबस महसूस कर रहे हैं?
बिल्कुल बेबस महसूस कर रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि देखें, उन्होंने जब उन लोगों की हालत देखी जो कश्मीर में जो जिनको जो एक ग्रे एरिया पे थे, जो ये लोगों को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे कि नई दिल्ली के साथ जो रिश्ता है jammu kashmir का उसको मजबूत बनाना और उसके क्या क्या फ़ायदे, जो वो फ़ायदे गिनवा रहे थे, आज उनकी लैंग्वेज देखें, उनके बयानात देखें, आप फारूक अब्दुल्ला साहब के स्टेट रिसेंट स्टेटमेंट्स देखें, उमर अब्दुल्ला साहब के देखें, महबूबा मुफ्ती तो खैर वो तो बंद है, अभी जेल में है, अपने घर में है वो अंडर हाउस अरेस्ट। तो उनके बयानात देखे तो आपको अंदाज़ा लगेगा कि आम लोग क्या सोचते होंगे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगियां jammu kashmir और इंडियन स्टेट को मजबूत एक दूसरे के करीब लाने या ये रिश्ता मजबूत करने में एक बड़ा किरदार अदा किया है, आज वो खुद को ठगा हुआ एक एलिनेटेड फील कर रहे हैं और वो उनको लग रहा है कि हमारे साथ धोखा हुआ है। तो इसको देखकर ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकी लोग क्या सोच रहे होंगे। बिल्कुल ये लोगों को लग रहा है, आप श्रीनगर में आके किसी भी एक आम आदमी से, हम तो बहरहाल एक सहाफ़ी की हैसियत से तो हम लोगों के साथ बातचीत करते रहते हैं और इसमें कोई दो राय नहीं, ऐसा कोई शख्स नहीं मिल रहा है जो कह रहा है कि 5 अगस्त 2019 को जो कुछ भी हुआ वो सही हुआ। ऐसा कम से कम मुझे मैं
सरकार बार बार ये कहती रही है कि वहाँ अब हालात नॉर्मल हो गए हैं, अब ठीक से रह रहे हैं। कितने नॉर्मल हुए हैं? क्या वो आज़ादी पहले वाली मिल पाई है लोगों को? इत्मीनान से लोग अगर चाहें तो कहीं आ जा सकते हैं। क्या वो जो फंडामेंटल राइट्स हैं किसी भी डेमोक्रेसी में सिटीजन के होते हैं, क्या वो उनके बहाल हुए हैं?
नहीं, पता नहीं गवर्नमेंट जिसको नॉर्मल सी उसकी डेफिनेशन क्या है, नॉर्मल सी किसको कहा जा सकता है, उनके वो किसको नॉर्मल सी करार दे रहे हैं, ये तो मुझे नहीं पता। लेकिन हकीकत यह है कि पिछले एक साल से कश्मीर बंद है, स्कूल बंद है, यहाँ के कॉलेजेस बंद है, यूनिवर्सिटीज़ बंद है, इंटरनेट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है टू जी स्पीड पे। इस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इसीलिए ये बार बार रुक जा रहा है, रुक जाता है, हमारी कन्वर्सेशन में ये रुकावट पैदा हो रही है। तो और हमारी जो अभी recently Kashmir chamber of commerce and industries जो यहाँ के तिजारती अंजुमनों पर मुश्तमिल एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, तो उन्होंने एक सर्वे के बाद बता दिया कि चालीस हज़ार करोड़ रुपए का जो डेंट है, जो नुकसान है, खसारा है, वो कश्मीर को सहना पड़ा, jammu kashmir को सहना पड़ा पिछले एक साल के दौरान इस लॉकडाउन की वजह से। हालांकि ये इस वक्त जो लॉकडाउन है ये तो पेंडेमिक की वजह से है, वबा कोविड नाइन्टीन की वजह से है, लेकिन हम तो इसको अगर देखेंगे कंटिन्यूटी में तो पिछले एक साल से लोग घरों में बैठे हुए हैं और इसकी वजह से उनके उनकी जो नॉर्मल लाइफ है, उनका जो नॉर्मल लाइफ स्टाइल है, उनकी जो डे टू डे लाइफ थी वो बुरी तरह ख़राब हो गई है, तबाह हो गई है। और इसके अलावा अभी भी बड़ी तादाद में लोग जेलों में हैं जिनको पिछले साल पाँच अगस्त के बाद गिरफ्तार किया गया था। मेन स्ट्रीम लीडर्स को कुछ, उनमें से कुछ को रिसेंटली रिहा कर दिया गया, लेकिन आम लोग और दूसरे मतलब सियासी वर्कर छोटे दर्जे के वो तो अभी भी बंद हैं। तो और ऐसी सिचुएशन में मिसाल के तौर पर आज जो ये फारूक अब्दुल्ला ने अपने घर पे श्रीनगर के गुपकार रोड पे उनका घर है, वहाँ एक ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई थी। उन्होंने कहा था कि हम यह फैसला करेंगे कि हम ये जो पिछले साल हुआ इसके ख़िलाफ़ कैसी जद्दोजहद की जाए, इसके ख़िलाफ़ इसको मतलब उन्होंने कहा था स्पेशल स्टेटस को रिस्टोर कराने के लिए क्या स्ट्रेटजी होगी। उसके लिए उन्होंने लोकल जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, कांग्रेस, पीडीपी, पीपल्स मूवमेंट और कम्युनिस्ट पार्टी वगैरह, पाँच आठ पार्टीज़ के लीडर्स को बुलाया था, तो उनको मिलने नहीं दिया गया। अगर ये नॉर्मल सी है तो क्या कहा जा सकता है?
तो पॉलिटिकल एक्टिविटी भी लगभग बंद है, मतलब आप अलाउ नहीं कर रहे हैं लोगों को मिलने की, खोल दी आपने, कुछ लोगों को छोड़ा लेकिन वो आपस में मिल भी नहीं सकते। इसका मतलब पॉलिटिकल एक्टिविटीज पूरी तरह से फ्रीज हैं।
ज़ाहिर है ये जो फारूक अब्दुल्ला की मिसाल मैं दे रहा था, आप देखें फारूक अब्दुल्ला साहब सिटिंग एमपी हैं, वो मेंबर पार्लियामेंट है, वो चार बार इस स्टेट में, jammu kashmir अब तो स्टेट नहीं रही, jammu kashmir के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, वो तो यूनियन मिनिस्टर रहे हैं। अगर इस जैसे आदमी को उसके वो अपने मतलब उसके घर पे एक मीटिंग, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी करने की, तो ज़ाहिर है कि सिचुएशन को का तो अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। आ, क्या हो, क्या होगा।
रेशी साहब, ये कहा जा रहा है सरकार की तरफ से कि मिलिटेंसी बहुत कंट्रोल में आई है। वो बताते हैं कि 130 से ज़्यादा मिलिटेंट को मारा गया है। ये कितनी सच्चाई है इसमें, और ये मारे वाले मारे जाने वाले लोग कौन हैं? हिंदुस्तानी हैं या बाहर के हैं, या आ, इसमें बहुत सारे फेक एनकाउंटर्स भी हो सकते हैं?
देखें, जब ये मिलिटेंसी शुरू हुई थी 1989 में, हम उस वक्त बचपन में थे और फिर लड़कपन में आ गए, अब जवानी गुजर गए, अब अधेड़ उम्र में आ गए हैं। तो मिलिटेंसी तब से जारी है, तीस साल से जारी है। और मैंने भी अपने सहाफ़ती करियर में एज ए जर्नलिस्ट मैंने हज़ार बार ये अथॉरिटीज़ को ये कहते सुना है कि अब कंट्रोल हो गया, अब ख़त्म हो गया, लेकिन ख़त्म हो, अब इसमें फ्लक्चुएशन आती है, कभी बढ़ जाती है, कभी कम हो जाती है। और ये कहना कि अब सब कुछ ठीक ठाक हो गया, मुझे कह मुझे लगता है कि ये कहना कम से कम हमें सहाफ़ियों को इस पे यकीन नहीं करना चाहिए, क्योंकि माजी में भी अब तीस साल कोई छोटा वक्त नहीं होता है। तीस साल में ये ये बात तो बहरहाल माननी पड़ेगी, तीस साल में इंडियन स्टेट जो है वो कश्मीर में इस वायलेंस और मिलिटेंसी को ख़त्म करने या वाइप आउट करने में नाकाम साबित हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप इसमें कितनी भी अच्छे अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल करें, लेकिन ये बात आपको बहरहाल माननी पड़ेगी कि मिलिटेंसी तब भी जब शुरू हुई थी तब से आज तक जारी है। अब मारे जाते हैं, कम है, ज़्यादा है, इसका लेवल क्या है, वो तो इसमें अब देखिए तीन साल पहले आर्मी ने यहाँ पे ऑपरेशन ऑल आउट शुरू किया था, उसमें पूरे इसको जो मिलिटेंसी है इसका इंफ्रास्ट्रक्चर ख़त्म करके मिलिटेंसी का को ख़त्म, पूरी तरह ख़त्म करे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है।
जी, अब मेरा आखिरी सवाल है आपसे,
तो हाँ, इसमें कोई शक नहीं है, पिछले एक साल पिछले जी जी।
मेरा आखिरी सवाल है आपसे, आप सहाफ़ी हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, आ, पिछले एक साल में जर्नलिज्म करना वहाँ और भी मुश्किल हो गया है। अथॉरिटीज़ ने इतना ज़बरदस्त क्रैकडाउन किया है मीडिया पर कि लोगों के लिए काम करना लगभग असंभव हो गया है, और इसके खिलाफ आवाज़ें भी आप लोग उठाते रहे हैं। क्या अभी क्या जो पिछले साल पाँच अगस्त और उसके बाद तुरंत जो हालात थे उसमें और अभी कुछ बेहतर हुआ है या कमोबेश वही हालात?
नहीं, यहाँ कश्मीर की छोड़िए, आप पूरे इंडिया की हालत देखिए। आप तो खुद एक सहाफ़ी हैं, आप इस सवाल का अगर इसी सवाल को मैं उलट कर आपसे पूछूँगा, आप खुद बता देंगे कि सहाफ़त आज़ाद नहीं है, कहीं भी नहीं है। यहाँ तो खैर आपके पास हज़ार बहाने हैं सप्रेस करने के या वॉइस को दबाने के लिए, या जिसकी कई मिसालें सामने आ भी चुकी हैं, अब उनको रिपीट करना की ज़रूरत भी नहीं है। पिछले एक दो महीने पहले ही कई जर्नलिस्ट के ख़िलाफ़ केसेस वगैरह भी दर्ज किए गए। लेकिन हकीकत यह है कि पूरे इंडिया में जो फ्री और इंडिपेंडेंट मीडिया जो है उसका वो तो उसका तो असर कम होता जा रहा है, बल्कि वो जो जिसको आपने एक टर्म वो निकाली है गोदी मीडिया, उसको तो डोमिनेट नज़र आ रही है ना अभी। तो ये अगर ये बाकी मुल्क के बाकी हिस्सों में ये हाल है तो कश्मीर में क्या होगा ये तो अंडरस्टूड ही है। हालांकि ऐसा नहीं है किसी ने फ़ोन करके हमसे कहा कि यार सेंसरशिप है या ये मत करो ये मत लिखो, लेकिन एक माहौल एक का तो एक इम्पैक्ट होता है, एक असर होता है। खुद लोग समझ जाते हैं कि रेड लाइन क्या है, किस हद तक लिखा जा सकता, किस हद तक। हमारे यहाँ मीडिया पॉलिसी अभी इंट्रोड्यूस किया, आप उसको पढ़िए, उसमें आपको पता चलेगा कि इंटेंशंस क्या है, और अगर ये मीडिया पॉलिसी वाकई में इम्प्लीमेंट हुई तो काम करना कितना मुश्किल हो जाएगा। यानी अब गवर्नमेंट ऑफिशियल या पुलिस का जो ऑफिसर है वो ये जज करेगा, वो ये बता देगा आपको कि आपका जो कंटेंट है ये एंटी नेशनल है या ये मतलब ये चीज़ें हैं इसमें। अच्छा, उसमें ये पॉलिसी बनाने में या इसको इम्प्लीमेंट करने के प्रोसेस में होना तो ये चाहिए था कि लोकल जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे बड़े बड़े नाम हैं यहाँ पर, उनमें से चंद दो चार पाँच को उसमें शामिल कराते ताकि वो वो अपने अपने मशवरे देते, अपनी तरफ से वो अपनी अपना व्यू पॉइंट बता देते। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। तो जो कुछ भी हो रहा है पिछले एक साल से ये यूनिलेटरल यूनिलेटरली हो रहा है, यकतरफा तौर पर हो रहा है, किसी से पूछा नहीं जा रहा है, किसी से राय नहीं मांगी जा रही है।
जी।
जो कुछ भी हो रहा है ये यकतरफा हो रहा है और मुझे नहीं लगता कि इसका कोई रिएक्शन आए, इसकी कोई रिजेंटमेंट हो रही है। तो शायद उसकी एक बड़ी वजह ये कोविड नाइन्टीन है, क्योंकि इसकी वजह से मतलब बाकी सारी चीज़ें प्रायोरिटी अब ये बन गई है लोगों की, जैसे कि पूरी दुनिया में है कि लोग पहले महफूज रहना चाहते हैं, ज़िंदा रहना चाहते हैं, क्योंकि हर दिन, हर गुजरने वाले दिन के साथ जो पॉजिटिव केसेस की तादाद बढ़ती जा रही है। मुझे लगता है कि एक इम्पैक्ट है इसका लोगों के जहनों पर, इस वजह से हमें वो रिएक्शन या वो रिजेंटमेंट अभी देखने को नहीं मिल रही है। लेकिन बिल्कुल आपने सही कहा था कि लोग बेबस फील करें, इसमें कोई दो राय नहीं। ये मैं ये कोई भी आपको वसूख से बता सकता है कि कश्मीर में लोग जो है अब खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। सत्तर साल के बाद आपने उस कानून को बदल दिया जिसकी बेसिस पर jammu kashmir और नई यूनियन ऑफ इंडिया का रिश्ता जुड़ गया था।
एक अंतिम सवाल है कि कश्मीरी अवाम को कोई उम्मीद दिख रही है कोई, या पूरी तरह से वो अंधेरे में है?
नहीं, ऐसा नहीं है। देखें दुनिया में तो आपको लाखों मिसालें ऐसी मिल सकती, तारीख की किताबें भरी पड़ी है जब मुख्तलिफ रिजीम्स आई हैं, उन्होंने जो चाहा वो कर दिया, लेकिन वक्त बदल जाता है। वो कहते हैं ना, वक्त हर जख्म का मरहम होता है। ऐसे भी कश्मीर पिछले चार पाँच सौ साल से बाहर की ताकतों के नरगे में रहा है। आप रिसेंट हिस्ट्री भी आप देखें, मतलब दो चार सौ साल यहाँ पे रहा है। वक्त तो बदल जाता है, वक्त ऐसा रहता नहीं है। और वैसे भी जो इंडियन स्टेट है इसकी अपनी भी कुछ कंपल्शंस है, एक्सटर्नल डायमेंशंस है, इंटरनल इश्यूज हैं, बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि ये बहुत ही कोई बहुत ही पावरफुल कंट्री है, कोई सुपर पावर है उसकी उस वो इसकी मुझे लगता है कि जो जो जियो पॉलिटिक्स चेंज हो रही है दुनिया में और ये जो दुनिया का ये जो निज़ाम बदल रहा है कोविड नाइन्टीन के चलते, और ये जो चाइना वगैरह ये, ये रीजन में ये जो तब्दीली हो रही है, मुझे लगता है कि एक वक्त वो आएगा जब जो at the helm of affairs हैं उनको सोचना पड़ेगा कि नहीं, हमें इन कॉन्फ्लिक्ट्स को इसका इसको हल करना पड़ेगा। ये ये मुझे लगता है कि ये वक्त ज़्यादा दूर नहीं है, क्योंकि हर मुल्क की अपनी कंपल्शंस है। आप एक हद से ज़्यादा रुथलेस रुथलेस नहीं हो सकते, आपको एक स्टेज पे आके फिर ग्राउंड पे आना पड़ेगा। अभी कश्मीर की बात देखिए, आपको कश्मीर में कब तक आप उन लोगों को, आम लोगों की छोड़िए या सेपरेटिस्ट्स की तो हम बात नहीं करेंगे, आप उन लोगों को तो आपको लेना पड़ेगा ना लूप में जो आपके अपने थे यहाँ पे। उन बेचारों को तो सत्तर साल तक यहाँ पे लोग, मुझे माफ़ करें मेरी इस लैंग्वेज के लिए, दिल्ली के एजेंट पुकारा करते थे। तो उनको उनको आपने इस हद तक पुश टू द वॉल कर दिया, उनको बेबस कर दिया। आप देखिए, उमर अब्दुल्ला ने रिसेंटली इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल लिखा था, उसमें उन्होंने एक छोटी सी बात जो तनाज़े का, उन्होंने कहा था कि जब तक यूनियन टेरिटरी है तब तक मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, यानी उसका यह मतलब निकाला गया कि स्टेटहुड को रेस्टोर किया जाए। उस पर उनको इतना सोशल मीडिया पे ट्रोल किया गया और उन, उनसे कहा गया क्या आप ये चाहते हैं कि सिर्फ स्टेटहुड रेस्टोर किया जाए तो बाकी सब ठीक है। तो उनको इसके जवाब में उनको कई मतलब बार वजाहतें देनी पड़े। ये सिचुएशन है। आपने इन लोगों का इन लोगों को कहीं का नहीं रखा, कम से कम इनका तो पास लिहाज रखना पड़ेगा ना एक वक्त गुजरने के साथ साथ।
जी बिल्कुल
तो मुझे लगता है, इसलिए मुझे लगता है कि मायूसी और नाउमीदी की बहुत ये नहीं है, हालात शायद बदल जाएंगे, क्योंकि जो इंटरनल और एक्सटर्नल डायमेंशंस हैं इस इशू से जुड़े, इस मसले से जुड़े, और जो सिचुएशन बदल रही है, आलमी ताकतें ताकतों का जो तवाज़ुन बदल रहा है, तो मुझे लगता है कि वो वक्त दूर नहीं है जब दिल्ली में जो बैठे लोग हैं, जो हुकूमत कर रहे हैं, जो चला रहे हैं, उन्हें भी अपनी जो अपना जो उनका जो रवैया है उसको बदलना पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं मुझे।
जी बहुत बहुत शुक्रिया।
अब ये कब होगा, कितना टाइम लगेगा इसमें, इसका तो कोई नहीं कह सकता है, लेकिन चेंज होगी, I am sure.
बहुत जी, चलिए, उम्मीद है और उम्मीद के बहुत सारी वजह हैं।
उम्मीद पे दुनिया कायम है।
वक्त बदलता है और आप ठीक कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के अंदर भी बदलाव हो रहा है और दुनिया में के स्तर पे तो बहुत बड़े बदलाव हो रहे हैं, इनका असर पड़ेगा।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सही,
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद।
बिल्कुल। आपका भी शुक्रिया, धन्यवाद।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।